नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विनीत, आप देख रहे हैं v2k Talks। और आज भाई साहब एक एपिसोड आया जिसमें ना एक बहुत झलक नज़र आई है कि आने वाले टाइम में क्या होने वाला है। तो मोटा मोटा बात करते हैं तो सबसे बड़ा जो पोपट बनाया जा रहा है इस टाइम पे, वो लग रहा है कि शालीन का बनता हुआ नज़र आ रहा है, बहुत क्लियरली बनता हुआ नज़र आ रहा है। हर आदमी कंफ्यूज कर रहा है उसको, निमृत टीना जो है मतलब सब अपने हिसाब से <laughs> उठा के लपेट रहे हैं बेचारे को। मतलब आज तरस आया थोड़ा देख के एपिसोड। सुम्बुल जो है मतलब लग रहा है दूध की मक्खी है, यहाँ से भी आउट कर दिया, यहाँ से भी आउट कर दिया, और उसको मतलब कोई <laughs> बेचारी की इज्जत नज़र नहीं आ रही है यहाँ पे। मतलब उसे देख के ना वो आ जाता है कि जो छोटी बच्ची हो गया वाला डायलॉग जो था वो बड़ा नज़र आ जाता है। बाकी निमृत ने आज थोड़ी कोशिश करी, मतलब आज के एपिसोड की हम बात करते हैं स्टार्टिंग की, फर्स्ट फेज की, कि मैं दूध की धुली हुई हूँ भैया, मैं एकदम क्लियर हूँ, मेरी कॉन्शियस एकदम साफ़ है, ये नज़र आया। और शिव का थोड़ा थोड़ा मोटा मोटा आज पहली बार कहूँगा मैं, मतलब पहले भी मिला है लेकिन आज काफ़ी अच्छा स्क्रीन टाइम मिलता हुआ नज़र आया है शिव को। तो ये तो मतलब मोटे मोटे हाईलाइट्स थे। चलिए एक बार देख लेते हैं एपिसोड में क्या हुआ है, उसकी एक बार बात कर लेते हैं। तो बिग बॉस जो है अपनी औकात गलत शब्द होगा लेकिन फिर दोबारा वापस लौटते हुए नज़र आए हैं, और वो फिर दोबारा एक जो कुछ बिग बॉस का इंटरनेशनल एंथम है कि हम हैं बिग बॉस के वासी और कुछ कुछ बकवास करते हैं, <laughs> तो वो फिर दोबारा नज़र आई। यार गाने अच्छे हैं भाई साहब, मान लो ये फॉर्मेट फेल हो रहा है, कोई लाइक नहीं कर रहा है इसको, कोई किसी को पसंद नहीं आ रहा है, लेकिन बिग बॉस तो बिग बॉस है, वो आपकी बात कैसे मान सकते हैं। तो वही कहानी चलती आ रही है। और वो फिर दोबारा सुबह उठ के, मतलब उसमें भी अब देखोगे ना, मतलब जो तीन लोग, अर्चना, गौरी और थोड़ा शिव का थोड़ा इंटरेक्शन नज़र आता है, बाकी लोग तो <laughs> करते हुए नज़र आते हैं। मतलब वहाँ पे चाहे वो स्टैन हो, अब्दू भी, इवन साजिद को भी देखा, मतलब पूरा टाइम यॉर्निंग करते हुए वहाँ पे नज़र आए। तो पूरे उसमें सुबह सुबह वो एंथम चल रहा है। पहले होता था यार डांस, गाना बजता था, तीन बार बजता था, लोग उठते थे, नाचते थे यहाँ वहाँ। तो मतलब नाचने की जो हसरतें हैं ना, वो तो यहाँ पे अर्चना और गौरी मतलब पूरे करते हुए नजर आ रहे हैं। कहीं कहीं भी ना यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अर्चना को देख के कुछ कुछ मतलब निक्की तंबोली की कुछ कुछ फीलिंग आती है पुराने वाली यहाँ पे। तो ये तो भैया शुरुआत हो रही। इसके बाद आज के एपिसोड में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ नज़र आई, वो थी प्यार की ताकत। भाई प्यार जो होता है ना वो इंसान को बर्बाद कर देता है, लिटरली बर्बाद कर देता है। मतलब सुम्बुल को देखो यार, यहाँ पे मतलब पूरा सलमान भाई ने पूरी जो पूरा जी जान लगा दिया, आ, क्या बोलते हैं weekend ka war पे एंडेमॉल की टीम ने उनके फादर साहब को भी ले आए कि भैया बताओ कुछ अकल दो, लेकिन यहाँ पे छोटी बच्ची हो क्या, वो वाला हिसाब था यहाँ पे, वो समझ में नहीं आ रहा उसको। उसे लग रहा है कि मैं गलत हूँ, मतलब मेरे वजह से इन्हीं की बेइज्जती हो रही, तो यार I am really really sorry. मतलब बहुत ही इंटरेस्टिंग सी ये चीज़ यहाँ पे थोड़ा आज हमें यहाँ पे देखने को मिली है।
क्यों हुआ, कैसे हुआ <laughs> पता नहीं, लेकिन वो फिर दोबारा सुम्बुल जाके बोल रही है I am sorry, मेरे फादर की वजह से या मेरी वजह से आपको लग गया, तो I am sorry, I am sorry, मतलब सॉरी वाला पार्ट चलता रहा। शालीन थोड़े से यहाँ हल्का सा विक्टिम कार्ड खेलते हुए नजर आए कि पूरे हिंदुस्तान के सामने मेरे चिथड़े उड़ गए, मेरी बेइज्जती करवा दी तुमने, ये कर दिया वो कर दिया, यार why, why the hell man, why the hell. Gautam की अगर आप बात करते हो यहाँ पे तो, अ, दिल्ली है, चल रही है भैया कहानी उनकी भी, सौंदर्य है, पता नहीं कहाँ कहाँ काम चल रहे हैं, लेकिन चल रही है। चलिए सुम्बुल का यहाँ पे ना थोड़ा सा समझ में नहीं आ रहा है, मतलब अगर सुम्बुल को अगर आप देखोगे तो वही चीज़ यहाँ पे आ जाता है। अ, एक सेकंड रुकिए ज़रा, अ, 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 कहाँ गया, हाँ ये वाला डायलॉग मतलब देख के सुम्बुल आ जाता है, हाँ ये वाला।
छोटी बच्ची हो क्या? छोटी बच्ची हो क्या?
<laughs> तो मतलब लिटरली मैन यहाँ पे, अ, मतलब कोई भी इतना इमेच्योर नहीं है। और अभी कुछ बातें भी चल रही हैं कि सुम्बुल का क्या बोलते हैं, कोई फ्रेंड है, बॉयफ्रेंड नहीं, sorry, no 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 boyfriend, friend जो है वो, अ, बिग बॉस में एंट्री करने वाली है। अब सवाल ये होगा कि ये जो फ्रेंड की जो बातचीत चल रही है, श्योर नहीं है अभी कुछ, अ, इन्होंने कम्युनिकेट किया है, उन्होंने अभी इनिशियली डिनाई किया है जो सुनने में आ रहा है, बट क्या ये फ्रेंड अली गोनी की तरह मतलब जैस्मीन के फ्रेंड हैं, प्यार नहीं है, दोस्त हैं, प्यार बॉयफ्रेंड है बोलो यार, why you insult them, तो वो एक बेइज्जती हो जाती है, ठीक है। तो ये मतलब, अ, <laughs> वो चीज़ अब देखो क्या होता है आने वाले टाइम में। इसके बाद, अ, गौतम भाई साहब यहाँ पे ईएमआई में मज़े लेते हुए नजर आए, जो चीज़ें पॉइंट करी भी, मतलब पहले सुम्बुल रही कुछ बात बता दी, फिर कुछ और बात बता दी, लास्ट में फिर और बोल दिया। आज जो दिखाया है कि क्लॉस्ट्रोफोबिक और क्लॉस्ट्रोफोबिक और डिप्रेशन, अ, मतलब ये, अ, होता है, ऐसा शालीन ने बोला था। तो वो चिल्लर चिल्लर ना थोड़ा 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 या इंस्टॉल, मतलब सही बात है ना यार, वो छोटी बच्ची है तो उसको सदमा नहीं लगना चाहिए। तो यहाँ पे मतलब सुम्बुल हमारी, सुम्बुल जो है हमारी, तो <laughs> वही चीज़ थी।
छोटी बच्ची हो क्या?
तो यहाँ पे, आ, मतलब, धीरे धीरे बता रहे हैं उसको पार्ट्स में, और इससे क्या हो रहा है ना, वहाँ पे फिर ये बात बोली भी कि तिल, तिल्ली मार रहे हो तुम, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद, अ, क्या बोलते हैं, अ, टीना और शालीन को आज गुस्सा आ रहा है। ये बात कल भी दिखाई थी थोड़ी सी बाद में और आज भी दिखाया है। और गुस्सा उनको क्यों आ रहा है? गुस्सा ये आ रहा है कि यार हमारे चिथड़े उड़ाए, हमारी तुमने बैंड बजाई, फजीहत करी सबके सामने, बेइज्जती मारी, और एक भी बंदे ने, जो इनका ग्रुप है, सो कॉल्ड ग्रुप है, टीवी ग्रुप, एक भी बंदे ने आकर हमें नहीं बचाया। क्यों नहीं बचाया यार? आप पहली बार आए हो क्या बिग बॉस में? सलमान खान के आगे किसी के बोलने की हिम्मत नहीं होती, और आप मतलब खुद को क्या समझते हो हैं? मतलब वो सामने से आके बंदे, अ, तुम्हारे, तुम्हारा पक्ष लेंगे तो उनका क्या हाल होगा? मतलब अच्छे खासे बंदे नहीं बोल पाते सलमान खान के आगे, मतलब वो बोलने भी नहीं देते, लिटरली बताएं तो। और उसके बाद मतलब you are saying कि तुम कुछ गलत कर रहे हो, और सिर्फ ग्रुप और सपोर्ट के नाते दूसरा बंदा आएगा और बेइज्जती करवाएगा, और सलमान फिर उसको भी सुनाएगा, वो भी दूसरे हफ्ते में। तो लिटरली मतलब ऐसा नहीं होने वाला यार, बिल्कुल ऐसा कभी कभी भी नहीं होता ऐसा।
तो ये वाली एक चीज़ नज़र आई है। निमृत बोलते हैं जी मेरी क्या गलती है, मैं तो मतलब दूध की धुली हूँ भाई साहब, मेरा तो कॉन्शियस बिल्कुल एकदम साफ है, जो सही था मैंने वो बोला, मैंने ये किया, मैंने वो किया। तो मतलब कंफ्यूजन मुझे नज़र आ रही है और मतलब पलड़ा जिस तरफ पलड़ा भारी नज़र आ रहा है उस तरफ जाती हुई नज़र आ रही है। थोड़ा सा आज अगेन मैं बोलूँगा प्रियंका को, प्रियंका अंकित, अंकित को थोड़ा पुश कर रहे हैं बट उतना अभी मिल नहीं पा रहा, लेकिन प्रियंका को थोड़ा सा यहाँ पे पुश होता हुआ नज़र आया है। और ये जो पलड़ा मूव वाला पार्ट है ना, ये सौंदर्य का बहुत ज़्यादा नज़र आया। अगर आप देखोगे तो शिवा सिटिंग वहाँ से गप्पे मार रही थी स्टैंड के साथ में, और उसे लग रहा है कि यहाँ से क्या बोलते हैं वोट आ सकते हैं या यहाँ से थोड़ा सा टीआरपी मिल सकती है, तो वो बोलकर वो चीज़ एक और नज़र आई। इसके बाद सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग होती है, United Nations International Security Council of Bigg Boss की, जिसमें हमारे कौन कौन होते हैं, शालीन होते हैं, टीना होती है, और तीसरे नंबर पे कौन था यार वो बंदा, गौतम था और निमृत थी। ठीक है, मतलब शांत कर रहे हैं, बैठे हैं, बैठे पागल बना दिया बेचारा शालीन का लिटरली यहाँ पे ना, मतलब आज लिटरली बहुत बड़ा पोपट करता हुआ मुझे तो क्लियर नज़र आ रहा है। हर आदमी आ रहा है उसको अपने हिसाब से इन्फ्लुएंस कर रहा है। और भाई साहब हमारा सद्धा सस्ता सिद्धार्थ शुक्ला बोलूँगा मैं, सिद्धार्थ शुक्ला मतलब टोटली डिफरेंट गेम था। He is trying to imitate जो मुझे लगा, अभी नहीं, अब से अगर आप स्टार्टिंग के फर्स्ट थ्री चार एपिसोड देखोगे ना, तो एक अजीब सा मतलब डिफरेंट एटीट्यूड, ईगो दिखाते हुए शालीन यहाँ पे नज़र आया। I don't know कितना रियलिटी है, कितना मजबूत है, वो तो मतलब बम था इतना बड़ा, लेकिन उसमें सिर्फ धुआं ही धुआं था, फुस होता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन मतलब वो तो ख़त्म हो गया कि you are going to treat me, तू मेरे को ट्रीट करेगा, you are M B B S, you are bloody M B B S. अच्छा डॉक्टर वाली बात तो मतलब यहाँ पे सलमान भाई ने बोला, उमर रियाज के टाइम पे पिछले टाइम वो भूल गए थे पिछू चीज़, अच्छा छोड़िए दूसरी बात है, बाद में बात करेंगे। तो यहाँ पर मतलब शालीन का बहुत लिटरली पोपट कटता हुआ यहाँ पे नज़र आ रहा है। और सुम्बुल को अगर आप देखोगे ना, सुम्बुल को मतलब एवरीबडी is trying कि यार दूध की मक्खी है, यहाँ से निकाल के यहाँ फेंक दिया, नोबडी मतलब उससे अपना टीआरपी फेम जो लेना है वो भी ले रहे हैं, और they are not even trying to consider them in their group कि हाँ यार ये हो रही है, बेइज्जती हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। सौंदर्य हमारी शांति। अच्छा आज एक बड़ी समझदार मतलब एक नई टोटली नई चीज़ देखने को मिली, बहुत ही इंटरेस्टिंग, आपने शायद कभी सुना ही नहीं होगा। टमाटर जो होता है ना भाई साहब, टमाटर जो होता है वो एक फ्रूट होता है, फ्रूट, लेकिन उसे सब्जी में डालते हैं, फ्रूट सैलेड में कभी नहीं डालते। फ्रूट सैलेड यार हमारे यहाँ तो फ्रूट काटते हैं खा जाते हैं, कई बार काटते भी नहीं हैं, डायरेक्ट खा जाते हैं, जो डायरेक्ट खा खाने वाले होते हैं, सेब वगैरह हो गया। तो मतलब फ्रूट सैलेड और मतलब विजडम और नॉलेज, कुछ तो यहाँ पे ज्ञान चल रहा था। मतलब जैसे आप बोर हो रहे हैं ऐसे ही यहाँ पे साजिद और बेचारे अब्दू भी बोर हो रहे थे, बड़ी मुश्किल से पीछे छुड़ाया उन्होंने यहाँ पे। तो <laughs> यहाँ पे मतलब मान्या लिटरली ना यहाँ से अपने सड़े हुए पीजेज मारती हुई नज़र आ रही हैं, और वही उन्होंने दिखा भी दिया। जो शेखर सुमन आए थे उस टाइम पे भी कुछ पीजे उनका लड़वाया था इन्होंने, क्या बोलते हैं मान्या था, तो वो चीज़ वहाँ पर भी बहुत नज़र आई थी।
ठीक है, चलिए अब अब चलते हैं आगे। इसके बाद क्या हुआ, रिश्ते बनते हैं, शेखर सुमन आते हैं। भाई साहब शेखर सुमन सबकी मतलब अपना कुछ शेर व शायरी करते हैं, मैंने लिटरली ज़्यादा ध्यान दिया नहीं मतलब। और वहाँ पे एक चीज़ निकल के आई कि लीस्ट एंटरटेनिंग। अच्छा एक चीज़ यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग ये है, जो Sajid Khan है ना, वो भाई साहब अब्दुल के साथ बैठ कर गेम को समझ रहा है। मतलब लिटरली आप देखो जो ऑब्जर्वेशन साजिद की बहुत सही है, और वो होगी भी यार, he has been a director, काफ़ी उसने काम किया हुआ है, तो ही अंडरस्टैंड्स बॉडी लैंग्वेज क्या, किस तरह से शो बनते हैं। और बीच में जो है Sajid Khan गायब भी रहते थे लाइव स्ट्रीम में, तो वो चीज़ यहाँ पर जो है मतलब पता चलती है कि क्या कहानी चल रही है क्या नहीं चल रही। तो वो एक थोड़ा सा देखा यहाँ पे Sajid Khan का हमने, तो उन्होंने बोल दिया बहुत क्लियरली कि लीस्ट एंटरटेनिंग की अगर हम बात करते हैं तो वो मान्या है यहाँ पे, और लिटरली कुछ नहीं कर रही। श्रीजिता को आउट किया है इस हफ्ते, लेकिन अगर आप देखोगे तो श्रीजिता से ज़्यादा मतलब श्रीजिता फिर भी थोड़ी एक्टिव थी, लिटरली एक्टिव थी। जो सबसे सुस्त बंदे हैं कौन है यहाँ पे, मतलब आ, मेरे ख्याल में मा, मान्या है, Miss India second second runner up. कैसे सेकंड रनर अप रहे यार ये <laughs> मुझे नहीं पता और इसमें हम नहीं जाएंगे, क्या कहानी रही क्या नहीं रही मतलब। लेकिन फिर भी मतलब कुछ कर ही नहीं रही यार बंदी, लिटरली आती है बैठती है थोड़ा खेलती है उसके दोस्त के साथ में, क्या नाम है उसका, अब्दुल के साथ में, और उसके बाद मतलब लिटरली कोई फीडबैक कुछ नहीं है। और श्रीजिता फिर भी इनपुट दे रही थी उनको, भाई साहब आप लोगों ने आउट कर दिया अपने वोट से। मतलब आपको पता है ना कितना ईमानदारी से वोटिंग होती है, वो हमने पिछली बार भी देखा था, इस बार भी देखा मतलब। तो आ, देखेंगे आने वाले टाइम में भी सलमान भाई किस तरह से, चलिए छोड़िए। <laughs> वोटिंग जो है एक बिल्कुल ही ईमानदारी वाली एक्टिविटी है जिसके ऊपर सवाल उठाने का अधिकार किसी के पास नहीं है। तो यहाँ पे मतलब श्रीजिता आउट हो रही है और मान्या मतलब जो बिल्कुल ढीली है बंदी उतर रही है। गौरी का भी कुछ खास मूवमेंट अगर आप देखोगे ना, कुछ खास इन्वॉल्वमेंट, कुछ खास फीडबैक मतलब गेम में नज़र नहीं आ रहा है यार। तो क्या कर रहे हैं, एक लड़ाई ज़रूर हुई थी पिछले हफ्ते, उसके उसके अलावा क्या कर रहा है, I don't recall, please do let me know comments में अगर आप सपोर्ट कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं, प्लीज़ ये बात ज़रूर बताइएगा। लेकिन कुछ खास नज़र नहीं आ रहा। I think there are Manya, Gauri, ये लोग इतना नहीं कर रहे हैं। Archana I would say is most क्या बोलते हैं, इंटरेस्टिंग, गिविंग कंटेंट, सारी चीज़ें कर रही है, लड़ाइयाँ भी होती हैं, डांस सुबह वो बिग बॉस के नेशनल एंथम पे भी, सॉरी बिग बॉस के इंटरनेशनल एंथम पे भी आ, एक बहुत अच्छा फीडबैक यहाँ पे अर्चना का नज़र आता है। शिव का भी है, शिव का आज बहुत ही डिफरेंट साइड नज़र आया। I think काफ़ी टाइम से ना आ, उनको उतना स्क्रीन टाइम या फुटेज कह लो, जो मर्जी कह लीजिए आप, तो वो उनको टाइम आज नहीं मिल पा रहा था। आज जो है आ, शेखर सुमन आए तो वो एक उनको टाइम मिला, उन्होंने अपना जो गेम किस तरह से जवाब जो दिए हैं ना वो भी बताए हैं।
ये क्वेश्चन पूछा भी रिया शिव से कि आ, मतलब कहाँ खो रहे हो यार, नज़र नहीं आ रहे आप, नज़र नहीं आ रहे, मतलब I don't know सवाल सेलेक्टिवली चूज़ किया था या क्या रीज़न था, लेकिन देखिए ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये बंदा बिग बॉस मराठी जीत कर आया है, तो भाई कुछ तो दम होगा बंदे के अंदर। तो वो आज एक ग्रुप जो है ना बड़ा, और कुछ बातें बोली भी, मतलब आप देखोगे ना कि जो ग्रुप बनता है वो बनता है, बनाया जाता है वो नहीं बनता, मतलब यूनिटी के ऊपर। तो ही अंडरस्टैंड्स those things कि वो कैसे क्या चीज़ होनी चाहिए, कैसे बनना चाहिए, और I think वो धीरे धीरे अपना एक बेस यहाँ पे स्टैब्लिश कर रहे हैं। Same goes with MC Stan. MC Stan का मतलब अभी जो मुझे लगता है, मेरा हो सकता है मैं गलत हूँ या थोड़ा सा डिसएग्री करूँ, उनका फ़ैन बेस डेफिनेटली बहुत स्ट्रॉन्ग है, बट MC Stan मुझे लग रहा है या तो अभी थोड़ा शर्मा रहे हैं, खुले नहीं है, क्या रीज़न है, लेकिन उनका उतना खुल के वो चीज़ नज़र नहीं आ पा रही है। कल वाला प्रोमो छोड़ दीजिए, उस पर अभी आते हैं। तो मतलब अ, अभी तक नज़र उतना नहीं आया। Let's see, hopefully जैसे प्रोमो में दिखा भी रहे हैं तो उनका आगे और इंटरेक्शन बढ़ेगा। लेकिन लोगों की भाई साहब मतलब MC Stan को बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, जो फीडबैक आ रहा है, same goes for Shiv as well. तो uh, वैसे बता दूं आपको, शिव जो है वो कैप्टन भी बन चुके हैं। शिव is the captain, जो कल जो टास्क दिखाया है प्रोमो में, शिव जीते हैं तो वो कैप्टन इसके अंदर uh, बन चुके हैं। तो बाकी फिर वही वही निमृत को भी थोड़ा सा आज नैरेटिव दिया है, पता नहीं फुटेज दी है, वो क्वेश्चन दिया था कि आप ग्रुप ब्रेक कर रही हैं, ग्रुप को तोड़ना चाहती हैं दूसरे वाले ग्रुप को, और मान्य था। मतलब इस बार थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है कि बिग बॉस जो है, जैसे टीना वाला पार्ट है या शालीन वाला पार्ट है, शालीन वाले में भी I don't know, Salman ने उनको डांट मारी ज़रूर है, लेकिन वो डांट आ, क्या बोलते हैं, जो सलमान का एटीट्यूड है ना, शर्ट उतार के मैं तुम्हें डांटूंगा, तो वो चीज़ आज मतलब सलमान ने नहीं करा है। बहुत लिटरली आराम से let it go वाला एटीट्यूड थोड़ा सा नज़र आया है। बोलना ज़रूरी डेफिनेटली था, because staff को भैया अगर आप बोलोगे तो कैसे सुनेंगे, वो वाली बात है ना। और वो भी doctors, such a noble profession, नहीं nothing against doctors, nothing against the noble profession, but ये वाला जो ज्ञान था ना, ये पिछले सीज़न में एक और डॉक्टर सर्जन कुछ आया था, एक बंदा था यहाँ पे, आ, कुछ कुछ नाम था, क्या नाम था उसका, उमर उमर कुछ नाम था उसका, वो भी तो शायद डॉक्टर ही था। और तुम साले कैसे डॉक्टर हो, मतलब ऐसी बेइज्जती मार मार के उस बंदे की मतलब इन्होंने फजीहत की थी। लेकिन वो सारा ज्ञान इस बार यहाँ पे जो है पलटता हुआ नज़र आया है सलमान खान का, थोड़ा सा एटीट्यूड, I don't know क्या रीजंस हैं। क्या देखिए उमर वाला जो कहानी है ना, जो लास्ट टाइम पे जो तेजस्वी उमर ये सब चीज़ें चली थी, और जो उमर को स्पेशली आउट किया था, तो ये तो अब मुझे लगता है जब तक बिग बॉस रहेगा तो तब तक ये चीज़ें चलती रहेंगी कि किस तरह से क्या मतलब क्यों करा भाई, क्या रीज़न था। चलिए छोड़िए, वापस आते हैं बिग बॉस पे। तो शिव को आज मौका मिला और थोड़ा सा वहाँ पे मतलब उन्होंने अपना आज जिस तरह से जवाब दिए हैं, बहुत ही इंटेलिजेंटली स्मार्टली, निमृत की बैंड भी बजाई है और उनको जवाब भी दिया है, तो वो एक बहुत अच्छा गेम यहाँ पे नज़र आया। उसके बाद तो I think literal बकवास थी, फाइट्स स्टैंडर्ड ड्यूटी की हो रही हैं, ये हो रही हैं, वो हो रही हैं। प्रियंका की कहानी चलती आ रही है कि सबसे पंगा लेना है तो अच्छी बात है भाई साहब। वही निकी तंबोली वाला जो मैं बोल रहा हूँ ना, कुछ कुछ वहाँ से या तो सीख के आई हैं, बाकी थोड़ी सी उनकी आवाज़ क्या बोलते हैं हाई पिच हो जाती है बहुत ज़्यादा लड़ाई के टाइम पे, बट अदरवाइज़ क्या बोलते हैं बहुत ही मतलब I think she is interesting character, last तक जाना चाहिए। I don't know, बाकी तो मुकाबले तो so far it seems Shiv हो रहे, स्टैन हो रहे, आपके प्रियंका हो रही, मुझे लगता है प्रियंका सॉरी अर्चना हो रही, अर्चना की बात कर रहा था यार मैं हाई पिच, तो ये प्रियंका हो रहे और निमृत, अभी तो बहुत लोग हैं, अभी गेम सुधरेगा, नज़र आएगा। टास्क में एक्चुअली गेम नज़र आता है, जो अब टास्क होंगे तो वहाँ पे और चीज़ें खुलती हुई नज़र यहाँ पर आएंगी। तो वही था। आ, बाकी प्रियंका ने आज सबसे लड़ाई कर ली यहाँ पे भी, मतलब ऑलमोस्ट वो किसी भी ग्रुप में नहीं है। उन्होंने बोला ना कि मैं ना इस ग्रुप में हूँ ना मैं इस ग्रुप में हूँ, तो लिटरली वो किसी भी ग्रुप में मतलब शामिल नहीं हो रही हैं। I don't know कितना सही है कितना गलत है, कितना उनको सपोर्ट आगे चलकर हो पाएगा, let's see, वो देखने वाला पॉइंट ज़रूर यहाँ पर होगा। बाकी जी प्लानिंग बन चुकी है, आ, इनके ग्रुप में कैप्टन इन्होंने नहीं बनने देना, और जो ये MC Stan वाला लड़ाई, MC Stan Sajid, मतलब ये वाला जो ग्रुप है, इनमें भी आज डिस्कशन हुआ है। तो ये भी बोले हैं भैया कि प्रियंका जी को तो भैया हम भी कैप्टन नहीं बनने देंगे, तो ये चीज़ यहाँ पर भी डिसाइड हुई है और वो चीज़ हमें कल भी नज़र आएगी। प्रोमो में अगर आप देखोगे तो प्रोमो में अगर आप देखोगे तो प्रोमो में भैया हुआ क्या है कि वो अंकित बाल्टी खींच रहा है और गौरी गिर गई, मतलब लिटरली वो आ, और भाई साहब रोने लगी यार, मतलब ठीक है हो सकता है चोट लगी हो नो लिटरली, लेकिन छोड़ दो यार, वो बाल्टी खींच रहा है बंदा, या तो तुम मतलब खींचो लड़ो और उसके बाद रोनो, और मतलब वो वो दूसरा भाई देखो मतलब टास्क वास्क छोड़ के बाल्टी छोड़ दी और उससे घुटना देखने बैठ गया। पता नहीं वो तो प्रोमो आई, मैं हमेशा से बोलता हूँ कि बकवास होते हैं, मतलब बकवास इन the sense जो दिखाते हैं वो बिल्कुल डेफिनेटली नहीं होता, और जो नहीं होता वो तो बिल्कुल इसमें प्रोमो कभी आएगा ही नहीं एक्चुअली में जिस तरह से बनाया जाता है। तो वो मतलब देखेंगे तब पता चलेगा। बाकी टास्क शिव जीत गए हैं, Shiv is a new captain so far what जो हम सुन रहे हैं अभी, मैंने लाइव देखा नहीं है यार, बाकी न्यूज़ ही कैप्चर कर रहे हैं यहाँ वहाँ से, सो सॉरी अगर मैं गलत हुआ तो भाई गालियाँ मत देना। तो ये चीज़ सुनने में आ रही है। बाकी देखिए इस बार थोड़ा सा मतलब लग रहा है कि बिग बॉस कुछ इंटरेस्टिंग होगा, क्या होगा कैसे होगा वो तो अब आने वाला वक्त ही बताएगा। बाकी टास्क से बिग बॉस की पर्सनैलिटी नज़र आती है, और पिछले बार का बिग बॉस का फ्लॉप होने का बहुत बड़ा रीज़न एक यही था कि टास्क नहीं हुए थे। टास्क जो है इन्होंने बहुत टाइम तक डेफर किए थे, और जो टास्क हुए भी थे उनमें जो हमारी क्या नाम था यार, शिल्पा शेट्टी की बहन छोटी शेट्टी, कुछ तो नाम था उसका, छोटी शेट्टी नहीं, शमिता शेट्टी, यस। तो शमिता शेट्टी को प्रेफरेंस दिया गया था, और वो एक था ना परलेट डॉक्टर, क्या नाम था उसका, अबे जिसको बेईमानी से आउट, सॉरी वोटिंग से आउट किया था, हाँ, तो मतलब उनको करा था, खैर <laughs> तो मतलब टास्क जो थे एक, एक पर्टिकुलर फेवर में बायस्ड टास्क थे, तो इसलिए बिग बॉस फ्लॉप हुआ था। अभी भी टास्क शायद एक टास्क हुआ था पहले, आ, कुछ था। अब देखो आने वाले हफ्ते में अगर टास्क होते हैं शुरू तो क्या दिखता है, क्या होता है, तो शायद थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो सकता है और इंटरेस्ट और बढ़ सकता है। बाकी अभी तक तो लग रहा है कि फुटेज सही चल रही है। चलिए भाई साहब यही था मोटा मोटा अगर आज के अगर एपिसोड की आप बात करते हो रिव्यू की। बाकी अगर वीडियो पसंद आया हो भाई तो लाइक दबा देना, थम्स अप कर देना यार, एक सेकंड लगता है। और कुछ क्वेश्चंस हो, तारीफ़ें हों, गालियाँ हों, <laughs> जो भी हो, आ, सर आंखों पे कमेंट्स में डाल के बताइएगा ज़रूर। चलिए guys, see you next time, good night, Bigg Boss.